हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका Exam Study With Sangeeta में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेडिसिन यानी कि फिजियोलॉजी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2021 की। देखिए दोस्तों, अभी तक नोबेल पुरस्कार 2021 में फिजियोलॉजी यानी कि मेडिसिन में नामों की घोषणा की गई है, जिसको हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। देखिए नोबेल पुरस्कार 2021 फिजियोलॉजी या फिर आप इसको मेडिसिन भी कह सकते हैं। आपको अब ये दो नाम याद रखना है दोस्तों। पहला नाम है डेविड जूलियस, पहला नाम क्या है? डेविड जूलियस। और दूसरा नाम है अर्डेम पटापाउटियन। दूसरा नाम क्या है? अर्डेम पटापाउटियन। अर्डेम पटापाउटियन। इन दोनों का ही नाम घोषित किया गया है यानी कि नामित किया गया है फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन में। ठीक है, ये दोनों ही नोबेल पुरस्कार विजेता घोषित किए गए हैं फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन के क्षेत्र में। अब देखिए हम इसको याद कैसे रख सकते हैं। देखिए अभी तो केवल एक ही पुरस्कार का की घोषणा की गई है, धीरे धीरे समय बढ़ता जाएगा और आपके सामने सभी पुरस्कार यहाँ पर आ जाएंगे, तब आपको यहाँ इनको याद करने में दिक्कत होगी। इसलिए आप कोशिश कीजिए इसको अपने दिमाग में किसी भी तरह बिठा लिए, याद कीजिए, किसी भी ट्रिक से याद कीजिए, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन अक्सर बनते हैं। तो देखिए हम देखते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने आपके लिए एक लाइन लिखी है, इसको जरा ध्यान से देखिए क्या लिखा है यहाँ पर। यहाँ लिखा है मैडी ने जूलिया से ड्रम पिटवाया। आपको बस केवल इस लाइन को याद रखना है। अब देखिए ट्रिक कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप नहीं बना सकते, आप भी अपने दिमाग में अपने हिसाब से ट्रिक को रख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर तीन से चार ट्रिक हम बना सकते हैं इन्हीं नामों से। तो फिलहाल आप याद रखिएगा। देखिए ये एक लड़का है, क्या नाम है इसका? मैडी। ध्यान रखिएगा, ये एक लड़का है, इसका नाम है मैडी। क्या नाम है? मैडी। और ये एक लड़की है जिसका नाम है जूलिया। और देखिए इसके हाथ में आपको ड्रम दिख रहा है, दिख रहा है ड्रम, इसके हाथ में ड्रम भी है। तो देखिए यहाँ पर लाइन क्या है, मैडी ने जूलिया से ड्रम पिटवाया। देखिए पिटवाया मैंने शब्द यहाँ इसलिए जोड़ा है क्योंकि अब वैज्ञानिक का नाम है पटापाउटियन, तो आपको यहाँ से पट और पिटवाया याद हो सकता है। हम चाहते तो मैडी ने जूलिया से ड्रम बजवाया भी कर सकते थे, लेकिन पिटवाया शब्द सही है जब हम किसी चीज़ को पीटते हैं या फिर बजाते हैं। ठीक है, तो देखिए अब देखिए मैडी, मैडी हमने यहाँ पर क्यों डाला है यहाँ, जिससे कि आपको याद रहे मैडी से हो गया दोस्तों मेडिसिन। ठीक है, मैडी से क्या हो गया? मेडिसिन के क्षेत्र में। ठीक है, ने जूलिया, तो जूलिया को आप किससे जोड़ेंगे? डेविड जूलियस से। किससे? डेविड जूलियस से। जूलिया से ड्रम। अब देखिए ड्रम शब्द देखिए यहाँ पर आ रहा है, आर ड्रम, इनका नाम है आर ड्रम पटापाउटियन। तो देखिए ड्रम से आर ड्रम, पटापाउटियन से आप याद रखिएगा पिटवाया। तो आपको यहाँ से एक लाइन याद रखनी है, ये मैडी ने जूलिया से ड्रम पिटवाया। तो ठीक है, मैडी मतलब मेडिसिन, जूलिया का मतलब क्या हो गया? डेविड जूलियस, और ड्रम का मतलब आर्ड्रेम, आर्ड्रेम पिट का मतलब पटापाउटियन। इतना आप यहाँ से याद रख सकते हैं। अब चलिए देखते हैं इन दोनों वैज्ञानिकों को पुरस्कार क्यों मिला है, किस क्षेत्र में किस चीज की खोज की है इन्होंने और इनको ये पुरस्कार दिया गया है।
देखिए फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन में 2021 में नोबेल पुरस्कार डेविड जूलियस और आड्रेम पटपोटियन को, ध्यान रखिएगा यहाँ पर मैंने ग्रीन कर रखा है, इसको आपको यही याद रखना है खास तौर पर। तापमान और स्पर्श के लिए रेस्पेक्ट रिसेप्टर्स की उनकी खोज के लिए, ठीक है, संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है। इन सफल खोजों ने गहन शोध गतिविधियों को शुरू किया है, जिससे हमारी समझ में तेजी से वृद्धि हुई है कि हमारा तंत्रिका तंत्र गर्मी, ठंड और यांत्रिक उत्तेजना को कैसे महसूस करता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये दो जो वैज्ञानिक हैं ये तो हमने याद कर लिए दोस्तों ट्रिक से। क्या थी ट्रिक इसकी, एक बार रिपीट कर लेते हैं जिससे कि आपको याद हो जाए। मैडी ने जूलिया से ड्रम पिटवाया, तो मैडी का मतलब मेडिसिन, जूलिया का मतलब डेविड जूलियस, ये वैज्ञानिक का नाम हो गया। ड्रम पिटवाया, ड्रम से आड्रेम पटपोटियन। ठीक है, अब देखिए इन दोनों वैज्ञानिकों के बारे में भी हम जरा देख लेते हैं। देखिए पहले वैज्ञानिक हैं डेविड जूलियस। तो देखिए कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के डेविड जूलियस ने गर्मी के प्रति प्रतिक्रिया करने वाली त्वचा के तंत्रिका अंत में एक सेंसर की पहचान करने के, के लिए मिर्च से एक तीखा यौगिक जिसका नाम है कैप्साइसिन, कैप्साइसिन का उपयोग किया है जो जलन पैदा करता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका डेविड जूलियस के बारे में। अगला नाम देखते हैं आड्रैम अड्रैम पटपोटियन। तो इनके बारे में क्या है दोस्तों, स्क्रिप्स रिसर्च में हार्वर्ड you Hughes medical institute के साथ काम करने वाले पटपोटियन ने सेंसर के एक उपन्यास वर्ग की खोज के लिए दबाव संवेदनशील कोशिकाओं का उपयोग किया जो त्वचा और आंतरिक अंगों में यांत्रिक उत्तेजना को का जवाब देते हैं। लेकिन आपको सबसे मेन लाइन याद रखनी है, सबसे मेन लाइन क्या है, तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की इन्होंने खोज की है। क्या दोनों ने मिलकर संयुक्त रूप से तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स रिसेप्टर्स की उनकी खोज के लिए इनको चुना गया है। ठीक है, देखिए अभी तक हमने बात की दोस्तों 2021 के नोबेल पुरस्कार में मेडिसिन या फिजियोलॉजी की। अब जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा तो हम आगे भी जो पुरस्कार के नाम की घोषणा की जाएगी उनको हम देखते जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, यहाँ पर हमने 2021 के तो देख लिए, लेकिन एक बार 2020 के भी हम रिवीज, रिवीजन कर लेते हैं जिससे कि एग्जाम को हमको दिक्कत ना हो, क्योंकि एग्जाम में 2021 के साथ 20 के भी कभी-कभी पुराने क्वेश्चन पूछ लेता है। तो देखिए 2020 में नोबेल पुरस्कार मेडिसिन यानी कि फिजियोलॉजी में किसको दिया गया था, तो Michael Houghton, Harvey J Alter और चार्ल्स एम राइस। देखिए ये अमेरिकन है और इससे पहले वाले भी हमने जो पढ़े हैं वो भी दोस्तों अमेरिकन ही हैं। ठीक है, जूली, जूलियस और पटपोटियन ये दोनों ये दोनों ही अमेरिकन हैं 2021 के, और 2020 के भी अमेरिकन थे। तो Michael Houghton, Harvey J Alter, Charles M Rice, इनको क्यों दिया गया था 2020 में? हेपेटाइटिस सी के लिए वायरस की खोज के लिए इनको दिया गया था नोबेल पुरस्कार।
दोस्तों, आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।